हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे ये क्वेश्चन दिख रहा है, हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, 15 प्लस फाइव जो कि हमें इक्वल दिया गया है 100 के। नेक्स्ट 25 प्लस सेवन जो कि हमें इक्वल दिया गया है 324 के इक्वल दिया गया है। उसी तरह नेक्स्ट में हमारे पास 22 प्लस नाइन जो कि हमें इक्वल दिया गया है 169 के इक्वल दिया गया है। और लास्ट में हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, 16 प्लस फोर किस चीज़ के इक्वल होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूँ। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, 15 प्लस फाइव जो कि इक्वल होता है 20 के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है 100 के इक्वल दिया गया है। उसी तरह नेक्स्ट में हमारे पास 25 प्लस सेवन जो कि इक्वल होगा 32 के, और यहाँ पे इक्वल दिया गया है 324 के इक्वल दिया गया है। और नेक्स्ट में हमारे पास 22 प्लस नाइन जो कि हमारे पास इक्वल होगा 31 के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है 169 के इक्वल दिया गया है। और लास्ट में हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, 16 प्लस फोर जो कि इक्वल होगा 20 के, और हमें यहीं पे बताना है कि क्वेश्चन मार्क्स की जगह हमारे पास यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो इस क्वेश्चन में हमारे पास सिंपली क्या फॉर्मूला बनता है। सबसे पहले आपको लेना है फर्स्ट नंबर जो कि हमारे पास है 15, उसके बाद लेना है आपको सेकंड नंबर जो कि हमारे पास है 5। उन दोनों नंबर में आपको करना है माइनस 15 माइनस फाइव जो कि हमारे पास इक्वल होगा 10 के। जो नंबर हमारे पास इक्वल आएगा उसके बाद आपको लेना है उस नंबर का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर जो कि हमारे पास इक्वल होगा 100 के इक्वल होगा। यही सेम फॉर्मूला हमारे पास नेक्स्ट में भी यूज होगा, यानी कि हमें नेक्स्ट में क्या करना है, 25 माइनस सेवन करना है जो कि हमारे पास इक्वल होगा 18 के, और 18 का स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है 324 के इक्वल होता है, जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है। यही सेम फॉर्मूला हमारे पास नेक्स्ट में भी यूज होगा, यानी कि हमें नेक्स्ट में क्या करना है, first number minus second number, 22 minus nine जो कि हमारे पास इक्वल होगा 13 के, और उसी 13 का लेना है आपको स्क्वायर, 13 का स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है 169 के इक्वल होता है, जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है। यही सेम फॉर्मूला हमारे पास नेक्स्ट में भी यूज होगा, यानी कि हमें नेक्स्ट में क्या करना है, 16 माइनस फोर करना है जो कि हमारे पास इक्वल होगा 12 के, और 12 का स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है 144 के इक्वल होता है। यानी कि जहां पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहा है वहां पे हमारे पास क्या आएगा, 144 आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।